चप्पे चप्पे की खबर बड़ी से बड़ी खबर क्राइम से लेकर राजनीती तक किस नेता ने पांच साल में क्या काम कराया? मिलेगी सबसे पहले हर खबर चेंजिंग फ्यूचर न्यूज पर जो बदलेगा तो मोदी जी चला दे वो सिस्टम उससे पैसा नहीं बन रहा है मगर सवाल यह है कि हिंदुस्तान की योगा जो है अगनीवीर में उनका उनके साथ अन्याय हो रहा है या नहीं? अगनीवीर में नहीं है अफको कि मारइट बनाते हो बिल्ड कशक्रें तो सबसे पहला काम किया होता है तो रॉनिंग में बेश-ट्रेनिंग का सबसे करनी है यू पूरा समझा देगा पल्स्रीट को कैसे यूज करना ला को पिसे कर नीये है ये पूरा समझा देगा आपका टाइन चाहिए कCrowd आपके लिए रास्ता है, यह रास्ता बंद हो गया आप जानते हो कि अगनिवीर के बाद आप में से मतलब चार में से एक ही बचेगा, आप जानते हो, तब भी आप यह कर रहे हो, आपको क्या लगता है, यह क्यों किया गया है, अच्छा अगर हमारा युद होगा, तो किसके साथ होगा, चीनिया पागिस्ता है, तो बिल्कुल लगा है, तो चीन या पाकिस्तान के साथ नहीं होगी, चीन और पाकिस्तान के साथ होगा, दोनों मिल के लड़ेंगे, ठीक है? अब चीन को आर्मी है, उसका फीसा कहां से आता है? बढ़ियां से उवहाओ उट ही से उपिए सचंध से नहां से नहाता है? उपिए सब घृट दोना इस है या ये डिन न कहा है ये या ये मेगधिन जा जा है ये जूत ये पैसा बन रहा है उनके पर बजट पेसा पर ये सम्झेछ, बढ़रे हमारे में ठाःगे हमारा पैसा का से कहा रहा है हम यह तो नहीं मना R Us सब्सक्राइब कर दो आर्मी में ड्रहाइं में जो बजेट है उसमें पैसे की कमी पैसे की कमी है इसलिए उनों चार साल कर दिया अब सवाल ये है हमें ज़िसको निबालनाम निकले अब पहली बात उसमें यह मालून इतले कर१ निकले खैसिय्ट हो सकता है मैं नहीं कहरा हूं कि होगा वह सकता है निदूसरी बात यह और अगडर इसको गोली लगी और है आर्मी वाला मतलब लॉंग टर्म वाला है, तो इसको हम शहीद का दर्जा देंगे, मगर इसको गोली लग गई, एक बात आपको समझनी है, कि जो सिस्टम मोदीजी चला रहे हैं, वो सिस्टम उससे पैसा नहीं बन रहा है, मगर सवाल यह है, कि हिंदुस्तान के युवा जो ह जो भी हम करेंगे, आपके साथ अन्याय हो रहा है, उसको हम नहीं होने लेंगे, तब मेरा एक सवाल है, बोलो, कि यह अगनी बीर में जो है, पहले पैंशन मिलता था, क्या करते हैं, भरती होती थे, तो हम लोग जदी सहीद हो जाते थे, तो उसको पैंशन का जो बेवस था यह पैंशन मिलता था, लेकिन अभी बंद कर दिया गया है, लेकिन यह सबस्क्राइब बताता हूं, ओर्डिनेंस फैक्टरी में सरकारी थी, ओर्डिनेंस फैक्टरी में आप जैसे लोग जाते थे, डलेत, आदिवाजी, OBC, उसमें रेजवेशन है, उसमें आपकी नौकरी लग जाती थी, ठीके, सेना में आपकी नौकरी लग जाती थी, अब क्या हुआ, ओर्डिनेंस फैक्टरी को परेगर दिया, अदानी जी मना रहे हैं, राइफल अदानी जी मना रहे हैं, गोली भी अदानी जी मना रहे हैं, अदानी जी के कंपनी में आपको रोजगार तो न जो आपको आपके जेव में जो पैसा जाना था जो आपकी ट्रेनिंग में जाना था ठीक है आपके पेंशन में जाना था आपकी रक्षा में बुलेट प्रूफ जैकेट में जाना था हेलमेट में जाना था वह अधानीची की जेव में जाना है और आपके जो रास्ते थे एक में जॉब पाना एक इंडियन ओर्डिनेंस फैक्टरी में जॉब पाना बी एचियल में जॉब काना वो सब बंद कर रहे हैं सर अभी वर्तमान में हम जैसे लाखो हजारो युवा सर अगनीवीर में सेलेक्शन लेते हैं किसी कारण बस जुआएं नहीं हो पाता है हम सरकार में याएंगे सबसे पहले सकते अगनीवीर हुआ क्यों है क्योंकि आज तक यह समझायनी हैं और अगर उसको रोल बैक कर आजा सकता है तो हम इसको रोल बैक करने की कोशिच करेंग अगर सेना हमें कहें अ में कर सकते तो फिर हमारे मुश्किल हो जाएगा मगर अगर सेना कहेगी कि हम रोल बैग नहीं कर सकते तो फिर हम सेना से कहेंगे देखिए आपका पहला काम हिंदुस्तान की जवान की देखबाल करने का है गैरंटी हो कि भाई आज यह जो सेना चार साल करके आए इनको कुछ ना कुछ मिले यह यह हम कर सकते आखरी बात मैं आपसे कहना चाता हूं मेरे पास कुछ महीने पहले आप जैसे लड़के आए तो उनके साथ क्या हुआ वो एक लाग पचास हजार लोग है युवा है आप जैसी ट्रेनिंग की वहने और उनकी भरती हो गई अगनी वीर से पहले की बात है उनकी भरती हो फिर उ ले लिए और फिर कहा कि भाई नहीं लेंगे तो उनके साथ में टॉर्चर हुआ इनका तो उनकी भी थोड़ी बात करो कैसे मेलेंग बोधी जई गलता है हमको लगता नहीं थागप बदा नहीं çalışने गणी कि अपना बात यह रखे है वह तो हमारा बात को जो है बहुत गाराई से सुने उस पर निर्ना लिए तो इसमें कहा कि बहुत बड़ा अन्ये हुआ है जब हमारी सरकार आएगी तो इस पर बात रखा जाएगा